जय हिंद साथियों, मैं रोहित कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद आप सभी बढ़िया होंगे। कैसे हो आप सभी? फटाफट से एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ कि आप सबके क्या हाल हैं। जी हाँ, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल। आज के सेशन की हम लोग शुरुआत करेंगे। बहुत ही शानदार और लाजवाब सेशन रहेगा, लास्ट तक आप सभी रहिएगा। और दो लाइनों के साथ में आज के सेशन की हम लोग शुरुआत कर लेते हैं कि दर्द गम डर जो भी है, दर्द गम डर जो भी है बस तेरे अंदर है। हाँ, दर्द गम डर जो भी है बस तेरे अंदर है। खुद के बनाए इस पिंजरे से निकल कर देख, तू भी एक सिकंदर है। तू हर वो काम करना, तू हर वो काम कर सकता है जो तू करना चाहता है। तू वो बन सकता है जो तू बनना चाहता है। बस तू इस पिंजरे से बाहर निकल। तेरा जो सपना है, तेरा जो एम है, तेरा जो टारगेट है, वो सब मिलेगा। तू एक बार कोशिश तो कर, सब कुछ मिलेगा। तो तू एक बार हिम्मत तो कर। इसी के साथ में आज के सेशन की हम लोग शुरुआत करेंगे। सभी को मेरी आवाज वगैरह सारी चीजें क्लियर हैं? एम आई ऑडिबल और विजिबल क्लियरली? सभी एक बार कंफर्मेशन दीजिए। और इस सेशन को जिसने अभी तक लाइक नहीं किया तो एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए और अपने सभी साथियों के साथ में सेशन को शेयर करके आ जाइए, ताकि आज का ये सेशन जो है वो हम शानदार और मजेदार जबरदस्त बना सकें। सीधे चलेंगे फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे, नेशनल सेफ मदरहुड डे जो है वो कब ऑब्जर्व किया जाता है? ये डेली करंट अफेयर्स में मैं आप सभी को करा रहा हूं। जो लोग नहीं आ रहे हैं वो सुबह आठ बजे करंट अफेयर्स की क्लास में आए, करंट न्यूज एनालिसिस की क्लास में आए। C N A by Rohit sir आप OLIVEBOARD पे सर्च करेंगे तो वहां पे आपको क्लास मिल जाएगी, या डायरेक्ट यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा। हाँ, तो यहां पर अगर हम पहले सवाल के करेक्ट आंसर की बात करें तो सही जवाब क्या हो जाएगा? देखिए बहुत ही, हाँ बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर बताइए। राम राम जी, जय श्री कृष्णा। सबसे पहले सात अप्रैल है। सात अप्रैल को मैंने आप सभी को बताया हुआ था कि हम इस दिन वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। वर्ल्ड हेल्थ डे का मतलब है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस जो है वो मनाया जाता है। इस दिन हम क्या मनाते हैं? विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं। ठीक है, विश्व स्वास्थ्य दिवस जो है वो मनाया जाता है। और 1948 में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी सात अप्रैल 1948 में। पहली बार इस दिन को जो है 1950 में, 1950 में मनाया गया था। 1950 में सेलिब्रेट किया गया था। इस दिन हम मैरीटाइम डे मनाते हैं। पांच अप्रैल की जब बात करेगा तो इस टाइम जो है वो हम मैरीटाइम दिवस मनाते हैं। मैरीटाइम डे जो है नेशनल मैरीटाइम डे सेलिब्रेट किया जाता है। 11 अप्रैल की बात करें तो 11 अप्रैल national safe motherhood day जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, ये आप सभी को याद रखना है। 10 अप्रैल की बात की जाए तो इस दिन जो है हम सिंधी भाषा दिवस मनाते हैं, सिंधी भाषा दिवस, या फिर आप इस दिन जो है आ, होम्योपैथी दिवस भी मनाते हैं, विश्व होम्योपैथी, वर्ल्ड होम्योपैथी डे। इस दिन जो है होम्योपैथी दिवस भी मनाया जाता है। तो ये भी आप सभी को यहाँ से याद रखना है, ये भी आप सभी के लिए यहाँ से महत्वपूर्ण बनेगा। सिंधी भाषा दिवस, वर्ल्ड होम्योपैथी डे जो है ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये किया जाता है 10 अप्रैल को। ये आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल है कि जलिया सॉरी जालावाला वैद्य का हाल ही में निधन हो गया है और ये आ, क्या ही वॉज सी, ये क्या थी, फटाफट से बताइए। तो वैद्य की बात की गई है, वैद्य से डॉक्टर मत समझ लेना तुम सभी। हाँ, इसमें कहीं पॉलिटिक्स, अच्छा डॉक्टर तो है भी नहीं ऑप्शन में। फटाफट से बताओ सभी। और एक बार सेशन को जिसने लाइक शेयर नहीं किया है तो एक बार सभी सेशन को लाइक और शेयर करके आ जाइए अपने सभी साथियों के साथ में। होम्योपैथी दिवस, well done well done well done. Sir day ही क्यों मनाते हैं, नाइट क्यों नहीं मनाते? बेटा डे इसलिए मनाए जाते हैं ताकि तुम जैसे जो बेवकूफ हैं इस दुनिया में <laughs> उनको जागरूक किया जा सके, उनको अवेयर किया जा सके। जैसे कैंसर डे मनाते हैं तो कैंसर की जो आ, आ, बीमारी, मतलब आ, जो उसके आ, कैंसर की जो डिसीजेस हैं या किस प्रकार से कैंसर फैलता है उसके बारे में लोगों को अवेयर किया जा सके। एड्स डे क्यों मनाया जाता है उसका भी रीजन है, ठीक है। तो आपको और किसी के व्यक्ति, जैसे अगर रोहित सर का अगर आप दिवस मनाएं, 26 जनवरी को बर्थडे होता है उसी दिन अगर मनाएं, तो मेरी उपलब्धियां क्या रही वो बताई जाएंगी। जैसे हम युवा दिवस मनाते हैं, जैसे हम पराक्रम दिवस मनाते हैं, ठीक है, हाँ, जैसे हम 29 अगस्त को जो आपके हॉकी के जादूगर हैं उनका दिवस मनाते हैं, उनकी जयंती मनाते हैं, तो उन्होंने जो उपलब्धियां हासिल की उनके बारे में बताया जाता है, ठीक है। <laughs> आंसर की बात करें, इसका आंसर एक्ट्रेस हो जाएगा। किस देश में तुलसी घाट जीर्णोद्धार परियोजना शुरू की गई है, कहां पर की गई है, फटाफट से इसका आंसर बताओ सभी, इसका आंसर करो। वेल डन, बहुत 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 शानदार। अरे तो सब जगह से ब्लॉक करने का मतलब अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा लो, अपने जहां भी तुम हो वहां शेयर कर दो। इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो युगांडा इसका सही जवाब होगा। तुलसी घाट की बात की गई है, युगांडा करेक्ट आंसर होगा। जब हम युगांडा की बात करते हैं तो युगांडा से आपकी कैपिटल और करेंसी आपको यहां से याद रखनी होती है।
हाँ, तो अब यहाँ पर कैपिटल क्या है, तो कंपाला जो है वो यहाँ की राजधानी है, कंपाला यहाँ की राजधानी। और जब हम करेंसी की बात करते हैं तो आपको यहाँ से याद रखना है सीलिंग यहाँ की करेंसी, सबको बताया हुआ था, सबको कराया था। सीलिंग क्या है, यहाँ की मुद्रा है। आगे अगर हम भूटान की बात करें तो थिम्पू जो है वो पूछा जाए कहाँ की कैपिटल है, थिम्पू कहाँ की राजधानी है, भूटान की है। मुद्रा की जब बात करता है तो यहाँ की मुद्रा जो है वो नगुलट्रम है, ठीक है, नगुलट्रम यहाँ की मुद्रा है। आगे ब्राजील की जब बात की जाती है तो ब्राजीलिया जो है वो यहाँ की राजधानी है और रियाल जो है, रियल जो है वो यहाँ की करेंसी है। ब्राजीलिया जो है वो यहाँ की, ब्राजीलिया, ब्राजीलिया यहाँ की राजधानी है, ब्राजीलिया जो है वो यहाँ की राजधानी है और रियल जो है वो यहाँ की मुद्रा है। आगे अगर हम बात करें सूडान की, तो सूडान की जब बात की जाती है आपको यहाँ से याद रखना है, एक तो खार्तूम सूडान की जो है वो राजधानी है, राजधानी क्या है, खार्तूम है। और वहीं अगर हम बात करें करेंसी की तो पाउंड यहाँ की करेंसी है। खार्तूम यहाँ की राजधानी है और पाउंड जो है वो यहाँ की मुद्रा है, ये आप सभी को यहाँ से याद रखना है। इज दैट क्लियर? आगे चलते हैं। अगला देखो कि बताओ, name the pharma company has won the best production process development award as a part of the vaccine industry excellence award at the world vaccine congress 2023। उस फार्मा कंपनी का नाम बताइए जिसने वर्ल्ड वैक्सीन उद्योग उत्कृष्टता पुरस्कार के हिस्से के रूप में सर्वश्रेष्ठ उत्पादन प्रक्रिया विकास पुरस्कार जीता है। ऐसा किसके द्वारा जीता गया है, ये अवार्ड किसने जीता है, फटाफट से आंसर बताएं। बहुत बहुत शानदार है, बहुत प्यारा सवाल है। आंसर हो जाएगा इसका भारत बायोटेक। अगला प्रश्न देखो, बताओ what is the full form of UIDAI? UIDAI का फुल फॉर्म क्या होगा, इसका आंसर बताइए। सभी इसका आंसर करेंगे, UIDAI का फुल फॉर्म सभी आंसर बताएंगे। तो यहां पर अगर मैं बात करूं यूनिक तो सबसे पहले आ जाता है भैया, आधार कार्ड तो सबके पास होता है, है ना, आधार कार्ड वाली फोटो भी तुम सबको याद होगी। तो आंसर की बात करें, यूनाइटेड तो नहीं होगा, यूनिवर्सल भी नहीं होगा, यूनिक इंडियन डेटा आर्काइव नहीं होगा, unique identification authority of India will be the right answer. D जो है वो इसका सही जवाब होगा, डी जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये आप सभी को यहां से याद रखना है। वेल डन, बहुत बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। टाइम पत्रिका की बात की गई है, इसका सौवां संस्करण जो है वो जारी किया गया है और उस सूची में दुनिया भर के सबसे जो प्रभावशाली लोगों की सूची है उसमें शीर्ष पर पूछा है कि इनमें से शीर्ष पर कौन रहा है, कौन शीर्ष पर रहा है, ये आप सभी को याद रखना है।
हाँ, फटाफट से बताओ इसका सही जवाब क्या होगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें शाहरुख खान जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। टॉप में कौन रहा है? शाहरुख खान रहे हैं। अगला प्रश्न है कि बताइए खबरों में रहा जूस मिशन, ये जो जूस मिशन है वो किस अंतरिक्ष एजेंसी से जुड़ा हुआ है? जूस मिशन किस अंतरिक्ष एजेंसी से जुड़ा हुआ है? सभी आंसर बताएंगे। इसरो तो नहीं होगा, नासा नहीं होगा, जाक्सा नहीं होगा, यूरोपियन स्पेस एजेंसी जो है वो इसका सही जवाब होगा। क्या होगा इसका correct answer? European space agency जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। European space agency will be the right answer. ये आप सभी को यहां से याद रखना है, ये आप सभी के लिए यहां से महत्वपूर्ण बनेगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न बताइए, which state has been launch project Sanjeevani to empower dairy farmer. Dairy किसानों को सशक्त बनाने के लिए जो संजीवनी परियोजना है, संजीवनी परियोजना है, इसको शुरू किया गया है, किस राज्य में शुरू किया गया है? संजीवनी परियोजना को किस राज्य में शुरू किया गया है, ये आप सभी से पूछा है। फटाफट से इसका आंसर बताओ सभी लोग, सभी ने इसका आंसर करना है जितने भी लोग मुझे लाइव देख रहे हैं। बहुत बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, well done, good evening all of you. बेटा इसके करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें, मैं आपको हिंट, हिंट दे देता हूं। रोहतांग दर्रा यहीं पर है, रोहतांग दर्रा जो है वो यहीं पर है, ठीक है। जोगनी झरना यहीं पर है, जोगनी झरना जो है वो यहीं पर है। अगर मैं बात करूं तो व्यास नदी जो है वो भी यहीं पर है। कौन सी नदी की मैं बात कर रहा हूं? ब्यास नदी जो है वो यहां पर है। ये आप सभी को यहां से याद रखना है, ये आप सभी के लिए महत्वपूर्ण बनेगा। सभी मौसमों का राज्य इसी को कहा जाता है। सभी मौसमों का राज्य जो है, सभी मौसमों का राज्य किसको कहा जाता है? इसी को कहा जाता है, सभी मौसमों का राज्य। ये भी आप सभी के लिए महत्वपूर्ण बनेगा। हिमाचल प्रदेश करेक्ट आंसर होगा। मैं बात करूं अगर एरिया के हिसाब से, तो एरिया के हिसाब से इसका रैंक क्या है? एरिया के हिसाब से ये 18वें नंबर पे आता है, और अगर मैं पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या की दृष्टि से बात करूं तो 21वें नंबर पे आता है। ठीक है, ये आप सभी को यहां से याद रखना है, ये आप सभी के लिए महत्वपूर्ण बनेगा। अगर मैं आपसे बात करूं कि बताइए यहां का सेक्स रेशियो क्या है, तो 972 फीमेल्स हैं, 1000 पुरुष हैं। ठीक है, 1000 पुरुष हैं, ये भी आप सभी को यहां से याद रखना है। इज दैट क्लियर? यहां तक सभी को, जितने भी बच्चे यहां पर लाइव देख रहे हैं, बहुत बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। अगर बात की जाए कि बताइए भाखड़ा बांध जो है वो कहां पर है, देखिए भाखड़ा बांध जो है वो पूछा जाए कहां है, भाखड़ा डैम जो है वो कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में है। कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में। किस नदी पर है भाखड़ा बांध? तो सतलज नदी पर है, सतलज नदी पर है।
सतलज नदी पर है। इसके अलावा भाखड़ा बाँध तो मैंने यहाँ पर बता दिया आप सभी को। इसके अलावा एक और बाँध पूछा जाता है, वो है पोंग बाँध, पोंग डैम, ठीक है। चमेरा बाँध भी पूछा जाता है। पोंग बाँध जो है वो कहां पर है, चमेरा बाँध कहां पर है, चमेरा बाँध जो है वो कहां पर है, ये आप सभी से पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। ये हिमाचल प्रदेश में ही है। पोंग बाँध जो है वो ब्यास नदी पर है, और जब मैं चमेरा की बात करता हूं तो रावी नदी पर है। ये किस नदी पर है? ये ब्यास नदी पर है। और ये किस नदी पर है? ये रावी नदी पर है, ये रावी नदी पर है। ये भी आप सभी को यहां से याद रखना है, ये भी आप सभी के लिए यहां से महत्वपूर्ण बनेगा। क्लियर है? क्लियर है? बहुत बहुत शानदार, फटाफट से बताओ। Good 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 good. चले आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। सांख्यिकी में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है, जिसे अक्सर सांख्यिकी का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है? बताइए। वेल डन, वेल डन, बहुत बहुत शानदार। इसका सही जवाब बताओ कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो अगर हम इसके करेक्ट आंसर की बात करें, ए जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। A will be the right answer, A जो है वो इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देखो और बताओ फटाफट से, who launch the first Dogri version of the Indian constitution. Dogri भाषा की बात की गई है, डोगरी वर्जन की बात की गई है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लॉन्च किया गया है। बताइए किसके द्वारा लॉन्च किया गया है डोगरी भाषा में? हाँ, किस संवैधानिक संशोधन के तहत आठवीं अनुसूची में डोगरी को शामिल किया गया था? मैथिली, बोडो, संथाली, डोगरी। कौन सा अमेंडमेंट था, किस अमेंडमेंट के तहत किया गया था? वेल डन। आंसर की बात करें, किरण रिजिजू जो है वो इसका सही जवाब होगा। यहां से वो अमेंडमेंट पूछा जा सकता है, यहां से वो जो अमेंडमेंट किया गया था वो पूछा जा सकता है। बताइए, मैं पढ़ा चुका हूं इसको, डिटेल में कराया हुआ है मैंने, मैं इसको पढ़ा चुका हूं, मैंने डिटेल में कराया हुआ है सभी को। हाँ, बहुत बढ़िया। एक बार सभी सेशन को लाइक शेयर करके आ जाओ। चलो अगला प्रश्न, which states Gond painting got GI tag? किस राज्य की गोंड पेंटिंग है जिसको जीआई टैग मिला है? किस राज्य की है गोंड पेंटिंग? बताइए, सभी आंसर करिए इसका।
हाँ सभी आंसर बताइए स्पीड में, जितने भी बच्चे लाइव हैं सभी आंसर करेंगे। गोंड पेंटिंग की बात की गई है बानवेवें संवैधानिक संशोधन के तहत, और कब हुआ था? 2004 में, 2004 में। Well done. बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली। हाँ चलो बहुत बढ़िया। अब यहां पर अगर हम इसके सही जवाब की बात करें तो मध्य प्रदेश जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। मध्य प्रदेश जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये आप सभी को याद रखना है। अब आप कहते हैं PDF, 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 sir PDF कहां मिलेगी? तो पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है? कुछ नहीं करना है, आपको टेलीग्राम पे जाना है, सर्च करना है OLIVEBOARD एसएससी ऑफिशियल, यहां पर भी इस क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा। या फिर आप GK by Rohit Guru, GK by Rohit Guru, इन दोनों जगह आप इन दोनों चैनल्स को ज्वाइन कर लो। एक तो OLIVEBOARD एसएससी ऑफिशियल ज्वाइन करना है और एक ये करना है। आप सभी अगर चाहते हैं मुझसे व्हाट्सएप पे कनेक्ट होना, आप सभी अगर मुझसे व्हाट्सएप पे जुड़ना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे जुड़ने के लिए nine five six eight eight nine eight nine two three ये मेरा नंबर है। इस नंबर पे आप अपना नाम, अपने शहर का नाम और आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ये लिख के भेज दीजिएगा, मैं नंबर सेव कर लूंगा आपका। मैं ग्रुप नहीं बनाऊंगा यहां पर, यहां मैं ग्रुप नहीं बनाऊंगा, यहां पर आपको ग्रुप नहीं बनाऊंगा, यहां पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं। आपको कभी भी कोई समस्या आती है वो पूछ सकते हैं। आपको फाइल्स वगैरह मैं डेली भेजते रहूंगा, कोशिश ये रहेगी आपको व्हाट्सएप पे सभी फाइल्स वगैरह भेजते रहूंगा, ठीक है। चलो तो यहां तक सभी को क्लियर हुआ। आगे अगला प्रश्न है कि बताइए आईपीएल इतिहास में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले, हाँ बताइए। पीडीएफ पीडीएफ सब करें, पीडीएफ पढ़े ना कोई, और लाइव क्लास में जो पढ़े उसी का सिलेक्शन होए। सही है, ये भी बात सही है। पीडीएफ की फुल फॉर्म ही बता दो तुम। हाँ चलो आंसर की बात करें तो आंसर हो जाएगा डेविड वार्नर, इसका सही जवाब होगा। भारत के वर्तमान विदेश मंत्री कौन है? वर्तमान विदेश मंत्री की बात की गई है, बताइए फटाफट से भारत के वर्तमान विदेश मंत्री कौन है? आंसर की बात करें डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर जो है वो इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न, लोकरंग उत्सव प्रतिवर्ष किस राज्य में मनाया जाता है? लोकरंग उत्सव जो है वो हर साल कहां पर मनाया जाता है, किस राज्य में मनाया जाता है, ये आप सभी से पूछा है, तो फटाफट से बताइए। हाँ जी, वेल डन, बहुत बहुत शानदार। झारखंड में नहीं मनाया जाता, फिर ये बिहार में नहीं मनाया जाता, उत्तरा सॉरी उत्तर प्रदेश में नहीं मनाया जाता। कहां पर मनाया जाता है? मध्य प्रदेश में मनाया जाता है। इसका आंसर मध्य प्रदेश हो जाएगा। एमपी इसका सही जवाब होगा। क्या होगा? एमपी, एमपी, एमपी। ठीक है, आगे चलो। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? मुझे नहीं लगता इससे ज्यादा इजी कोई क्वेश्चन हो सकता है। ये तो छोटा सा बच्चा भी आंसर कर दे। कैसा सवाल है ये? लुल्लू पुच्चू क्वेश्चन है ये, लुल्लू पुच्चू क्वेश्चन है, लुल्लू पुच्चू सवाल है ये। एक छोटा सा बच्चा होता है ना, लुल्लू पुच्चू, हाँ, तो वो वाला क्वेश्चन है। जीआई टैग क्या है? जीआई टैग का मतलब होता है जैसे तुम हो, तुम्हारी एक अपनी पहचान है, तुम्हारे जैसा कोई नहीं है ना, तुम तो यूनिक हो अपने आप में। अब वही चीज हम वस्तु में ले आए तो वो यूनिक है, उसी को एक आइडेंटिटी दे दी गई कि हाँ तुम्हारे जैसा और कोई नहीं है इस क्षेत्र में, इस ज्योग्राफिकल एरिया में। आज से तुम हम हमने तुम्हें 10 साल के लिए रजिस्टर कर लिया, तुम एक काम करो अब 10 साल के बाद रिन्यू कराने आ जाना। पहला जीआई टैग दार्जिलिंग चाय को दिया गया था। अभी रिसेंट में बहुत सारे आ, आ, करीब 33 जीआई टैग दे दिए गए हैं, है ना। चलो <laughs> आंसर इसका भोपाल हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, त्रिपुरा उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। त्रिपुरा के नए मुख्य वो न्यायाधीश पूछ लिए, त्रिपुरा भी पूछा जाता है पेपर में कि बताइए भारत का भारत का वह कौन सा राज्य है जो एक ही देश के साथ में तीन तरफ से अंतरराष्ट्रीय सीमा लगाता है। एक ही देश के साथ में तीन तरफ से अंतरराष्ट्रीय सीमा लगाता है। तो आंसर क्या होगा? जीआई टैग पे एक स्पेशल क्लास लूंगा, जीआई टैग पे एक स्पेशल क्लास ले लूंगा, जैसी तुम्हारी अंतिम इच्छा, परेशान मत हो, ठीक है। अरे नलायको फोन नहीं करना होता है, पढ़ा रहा हूं, नंबर लिख दिया बोर्ड पे तो वो फोन करने लग गए, व्हाट्सएप का नंबर दिया है, कतई दिमाग खराब हो जाते हैं तुम लोग के।
हैं? आंसर की बात करें तो ए इसका सही जवाब होगा। इन्होंने स्थान किसका लिया है? जसवंत सिंह का। जसवंत सिंह का स्थान लिया है इन्होंने, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे मराठा उद्योग रत्न 2023 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ऐसे ही प्रश्न आते हैं, ऐसे ही प्रश्न आते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। पेपर में जब बैठोगे ना, कहोगे रोहित सर दिल खुश हो गया, हम तो भक्त हो गए आज से तुम्हारे, भक्त भक्त भगत, हाँ भगत भी कह सकते, हम तो भगत हो गए आज से आपके, ये पेपर दे के आओगे तो। इसका सही जवाब क्या होगा? हाँ चलो वेल डन। ऐसे ही प्रश्न आते हैं, ऐसे ही ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, ठीक। आंसर क्या होगा यहां पर? अपरेश तो नहीं होगा, अनिल नहीं होगा, ये नहीं होगा, नीलेश करेक्ट आंसर होगा। मराठा महाराष्ट्र में दिया जाता है, और जब महाराष्ट्र की हम बात करते हैं, महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर कौन है, महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है, ठीक है, महाराष्ट्र के गवर्नर बताओ फटाफट से। एकनाथ शिंदे तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं, गवर्नर का नाम बता दो। महाराष्ट्र में एक जगह है नासिक, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड पता प्रश्न पूछा गया था पिछली साल, क्या पूछा गया था? नासिक से, नासिक में एक जगह है त्र्यंबकेश्वर, त्र्यंबकेश्वर, यहां से एक नदी का उद्गम होता है जिसको आप क्या कहते हैं? गोदावरी नदी। उसको वृद्ध गंगा भी कहा जाता है, उसको दक्षिण गंगा भी कहा जाता है। पूछा गया था वृद्ध, वृद्ध गंगा निम्नलिखित में से किस नदी को कहा जाता है? अग, वो गोदावरी नदी को। 1465 किलोमीटर लंबी नदी है, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है, और पेनिनसुलर इंडिया जो है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। ये आप सभी को याद रखना है, पेपर में पूछा जाता है, बहुत बार करा चुका हूं, ठीक है। आंसर की यहां पर मैं बात कर चुका हूं। अगला प्रश्न देखो, मैंने गवर्नर पूछे तो रमेश बैस का नाम याद रखना है, यहां से गवर्नर का नाम याद रखना है रमेश बैस, ठीक है जी। रमेश बैस जो है वो यहाँ के गवर्नर है। अगला प्रश्न, name the India's oldest billionaire who has been passes away recently. भैया सबसे धनी व्यक्ति अब नहीं है हमारे बीच में, बताइए कौन है? बहुत बहुत शानदार, सब करा दूंगा सोनू, सब करा दूंगा, परेशान मत हो बिल्कुल भी, बस तू मेरे साथ बना रहे, परेशान होने की जरूरत नहीं है तुम लोग को जब तक मैं हूं तब तक, ठीक है। हाँ वेल डन, बहुत बहुत शानदार। आंसर की बात करें तो आंसर केशव महिंद्रा होगा। चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो लाइक कर देना और दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो, सब कराऊंगा तुम्हें एक एक सिंगल सिंगल वीडियो, एक एक इंफॉर्मेशन तुम देखते होगे चैनल पर, आपको शॉर्ट्स मिल जाती हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन होती है वो तुरंत मिल जाती है। क्यों? क्योंकि हम लगे हुए तुम्हारे लिए, बराबर काम कर रहे हैं। ठीक है, आगे देखो, अगला प्रश्न है कि which country has top the list of world's most criminal country. विश्व में आपराधिक देशों की सूची में शीर्ष पर कौन सा देश है? शीर्ष पर, टॉप में कौन सा, कहां पर सबसे ज्यादा जो है वो अपराध होते हैं? भारत की रैंक क्या है? भारत कितने नंबर पे आता है? भारत आता है सतहत्तरवें नंबर पे। भारत आता है सतहत्तरवें नंबर पे। ठीक है, पहले नंबर पे कौन आता है? पहले नंबर पे आता है वेनेजुएला। पहले नंबर पे आता है वेनेजुएला, फिर आता है सेकंड नंबर पे पापुआ न्यू गिनी। ठीक, हाँ, तीसरे नंबर की बात करें तो अफगानिस्तान आता है, चौथे पे आपका साउथ अफ्रीका। ठीक है, ये मृत्यु मतलब ये आपके चोरी, डकैती और अपहरण, बलात्कार और हत्या, जैसे हत्या वहां की गई अभी वाराणसी, उसमें प्रयागराज में मार दी गई गोली, हो गया स्वा, है ना। तो हत्या क्या, वो तो चलो जो भी हुआ अच्छा हुआ, मेरे हिसाब से, मेरा अगर ओपिनियन लिया जाए अच्छा हुआ। ऐसे जो लोग हैं इस दुनिया के अंदर, इस दुनिया में, उनकी रूह कांप जाएगी। आगे से वो किसी को ऐसे नहीं देखेंगे। उसकी हिस्ट्री देखोगे जाके ना, अभी अतीक की हिस्ट्री देखोगे, इतिहास देखोगे उसका, एक तांगे वाले का लड़का था, बस अमीर बनने का शौक था, एक खून कर दिया, मर्डर कर दिया एक व्यक्ति का, उसके बाद लोग इसी को याद करने लगे थे। जब भी किसी के मर्डर की बात आती थी, इस, इसको एक मोटी रकम दे दी जाती थी, ये खून करता था, आराम से इसका चल रहा था, है ना। तो ये हालांकि अब एक, एक तरीके से जो भी है, अब लोगों के अपने अपने ओपिनियन होते हैं। अगर उसने इतने लोगों का खून किया, इतने घर बर्बाद किए उसने, तो ऐसे लोगों का जिंदा रहना जरूरी है क्या?
नाम नहीं लेना चाहिए था, ये गलत है, इसका मैं समर्थन नहीं करता हूँ। वहाँ जो नारे लगाए गए थे उसका समर्थन नहीं करता हूँ मैं, किसी एक धर्म, जाति और उसको समर्थन नहीं दे रहा हूँ, मैं सही और गलत की बात कर रहा हूँ, है ना। चलो आगे देखते हैं, भारत कितने नंबर पे आता है? 77 में। अगला है, किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में 68 किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता है? बताइए। हाँ हाँ, जब वो 17 साल का था, वो सब छोड़ो, वो एक अलग बात है। आपको बेटा पढ़ना है, मुझे पढ़ाना है, हम काम कर रहे हैं, ठीक है। मैंने अपना ओपिनियन दिया, मैं समर्थन नहीं करता, ना ही मैं किसी राजनीतिक पार्टी को समर्थन कर रहा हूँ, ना ही देखो एक जो टीचर होता है ना, एक जो शिक्षक होता है, वो किसी एक धर्म जाति को अगर प्रमोट कर रहा है तो वो मेरी नजर में शिक्षक नहीं है, वो मेरी नजर में शिक्षक नहीं है। मैं ऐसा नहीं हूँ मुस्लिमों के खिलाफ हूँ, मैं आज जो यहाँ खड़ा हुआ हूँ मुस्लिमों ने ही मुझे पढ़ाया, मेरे टीचर मुस्लिम थे, मैं इस्लामिया में पढ़ा हुआ हूँ एट्थ से लेकर ट्वेल्थ तक, मुस्लिम टीचर्स ने मुझे पढ़ाया हुआ है। मैं किसी जाति, कम्युनिटी, किसी समुदाय की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर मैं अकेला भी हुआ ना तो उन गुरुओं ने मुझे, आज भी मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन, मैं अकेला बैठा था तो भी क्लास में आके पढ़ा के गए हैं, ठीक है। तो वो मैं उस चीज को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, ना मैं करता हूँ कभी भी। मैं कभी ना किसी जाति, धर्म, किसी की बात नहीं करता हूँ। मैं अब मेरे बहुत सारे मुस्लिम फ्रेंड्स हैं, ठीक है, बहुत से दोस्त अलग अलग कास्ट के, अलग अलग जाति के हैं, सबके घर पे चला जाता हूँ, खा लेता हूँ, पानी पी लेता हूँ, सबके साथ बैठ लेता हूँ। वो दो लाइनें भी हैं कि कबरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना काऊ से दोस्ती और ना काऊ से बैर। बताओ इसका आंसर। अब यहाँ पर अगर हम इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो निशा दहिया इसका सही जवाब होगा। हाल ही में किस देश में सैन्य हवाई हमले में कम से कम 100 लोग मारे गए? हम्म बताइए फटाफट से। हम्म वेल डन।
हाँ राही चौरसिया, मैं समझ सकता हूं आपकी बात से एग्री करता हूं मैं, मैं आपसे सेटिस्फाई हूं, मतलब मैं आपकी बात से संतुष्ट हूं। ये तो खैर मैं कह रहा हूं, लेकिन ऐसा जनरली देखो, एक बात बताऊं ना, जो जिसने ठान लिया यार कि आगे जाके मरना ही है, करना ही है, तो अलग चीजें हैं, ठीक, चलो चलती रहती है, दुनिया है। म्यांमार इसका सही जवाब होगा और आरबीआई ने म्यांमार के केंद्रीय बैंक के रूप में भी काम किया है, यह भी आपको याद रखना है। म्यांमार में एक फरवरी, एक फरवरी 2021 में तख्ता पलट करके सेना के द्वारा सरकार बदल दी गई थी। उसके बाद लगभग अब तक 3000 मौतें हो चुकी हैं। क्या कहेंगे इसको भी तानाशाही कहेंगे? म्यांमार में भी चल रही है। 3000 मासूम लोगों की जानें जा चुकी हैं, आम जनता की, 100 लोग मारे गए यहाँ पे, इसको क्या कहेंगे हम? ठीक है, यहां तो आम जनता मारी जा रही है, इन्होंने विस्फोट कर दिया, इन्होंने हवाई हमला कर दिया, वहीं के लोगों ने किया, कहीं बाहर से कोई दूसरा देश नहीं कर रहा है, वहां की सेना खुद कर रही है। चलो आगे देखो, किस राज्य सरकार ने हाल ही में ट्रांसजेंडर समुदाय को राज्य की ओबीसी सूची में शामिल किया है? क्यों? क्योंकि हम इनको इक्वालिटी में रख पाए, जो ट्रांसजेंडर हैं हम इनको इक्वालिटी दे पाए, और उसके बाद में एक समाज में जो इनके लिए इमेज है वो खत, वो अलग इमेज जो बनी हुई है वो खत्म हो कम से कम, और साथ ही साथ में इनको आरक्षण मिल पाए ताकि ये अपना करियर जो है वो पढ़ लिख कर बहुत अच्छी जगह बैठे नौकरी करें, इसलिए यह आरक्षण दिया गया। किसके द्वारा दिया गया? तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया गया। अगला है सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य बताओ किस राज्य में है? सभी आंसर बताएंगे, सभी आंसर करेंगे इसका। वेल डन। हाँ जी, आंसर की बात करें तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? ए ए ए ए मध्य प्रदेश कौन कर रहा है आंसर? पकड़ के तुम्हारी चुटिया खोपड़िया फोड़ दें ब्याल हम, बहुत ज्यादा दिमाग खराब हो रहे नालायक।
मध्य प्रदेश में। उत्तर प्रदेश आंसर होगा इसका, मध्य प्रदेश आए बड़े मध्य प्रदेश में है नहीं तो। अगला देखो, किस देश ने हाल ही में क्रिप्टो फर्मों को लाइसेंस देने की पहल शुरू की है? किसके द्वारा की गई बताओ, सभी आंसर करो इसका, किसके द्वारा की गई? तो एल सल्वाडोर के द्वारा की गई। ये क्या होगा? ये क्रिप्टो लाइसेंस देगा, क्रिप्टो फर्मों को लाइसेंस देगा। भारत की पहली सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवा, इसको क्या नाम दिया गया? क्षेत्रीय रेल सेवा, हाँ, semi high speed regional rail services. देखो इसको नाम क्या दिया गया, ये चलाई जाएगी, आपसे शुरुआत होगी दिल्ली, फिर गाजियाबाद, फिर गाजियाबाद और मेरठ के बीच में। तो एक छोटा सा रूट जो है, एक दिल्ली के जो एनसीआर के आसपास का क्षेत्र है उसको कवर करेगा। ठीक है, तो एक बार सेशन को जिसने बेटा लाइक नहीं किया, लाइक कर दो आप, है ना। आंसर क्या हो जाएगा? रैपिड एक्सेस का सही जवाब होगा। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, है ना, बहुत बढ़िया। हाँ आगे देखो, अगला प्रश्न है कि किस राज्य के राज्यपाल ने ऑनलाइन गैम्बलिंग, गैम्बलिंग बिल जो है उस पर रोक लगाने की स्वीकृति दी है? ऑनलाइन गैम्बलिंग बिल पर रोक लगाने की स्वीकृति दी है, ये किसके द्वारा दी गई है? ये किसके द्वारा दी गई है? यहां पर मैं आपको हिंट दे दूं, हिंट दे दूं, आयो रामनाथ स्वामी टेम्पल है किधर है जी? रामनाथ स्वामी टेम्पल मंदिर किधर है जी? रंगनाथ स्वामी टेम्पल किधर है जी? रंगनाथ स्वामी टेम्पल किधर है जी? हाँ आंसर क्या हो जाएगा? आयो मीनाक्षी मंदिर किधर है जी? तमिलनाडु में जी। किधर है जी? तमिलनाडु में। इधर पोंगल मनाते, इधर कौन सा फेस्टिवल मनाते जी? पोंगल मनाते। इधर कौन सा फेस्टिवल मनाते? पोंगल। इधर जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है जी। ठीक, कौन सा? जल्लीकट्टू, जल्लीकट्टू भी मनाया जाता है जी, ये भी याद रखना जी। ठीक है जी, चलो। <laughs> तो तमिलनाडु याद रखना। नटराज मंदिर पूछा जाए, कांचीपुरम मंदिर पूछा जाएगा जी, तो तमिलनाडु आंसर होगा। क्या होगा जी? तमिलनाडु आंसर होगा। ठीक है, बढ़िया। <laughs> चलो, भरतनाट्यम किधर का डांस जी? तमिलनाडु का। आगे देखो, तमिलनाडु के वर्तमान गवर्नर का नाम बताओ जी, कौन है?
हाँ, तमिलनाडु के वर्तमान गवर्नर कौन है जी? अयो अयो आपका पढ़ाया हुआ याद हो गया जी, बढ़िया जी। <laughs> चलो आयो तुमको याद हुआ, हमको बहुत खुशी हुआ जी, हम बहुत खुश हुआ। आयो हम चाहता जी कि तुम सब पढ़ो और याद करो और आगे बढ़ो, अपना करियर सेट करो जी, शादी करो, है ना। <laughs> आंसर इसका आर एन रवि होगा। अगला देखो, उस राज्य का नाम बताइए जिसने फ्रंट रनर श्रेणी में राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 रिपोर्ट में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। बताइए। <laughs> सभी आंसर बताओ। बहुत बढ़िया, शानदार, सभी आंसर करो। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? टॉपिक वाइज क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी? थर्सडे से होंगी मेरे बच्चे। कब से? थर्सडे से, थर्सडे से, यानी कि गुरुवार से रात 9 बजे डेली 9 पीएम पर उस शानदार क्लासेस होंगी। कैसी शानदार, बहुत बढ़िया। आंसर की बात करें तो आंध्र प्रदेश होगा correct answer, Andhra Pradesh correct answer होगा। ठीक है जी, आंध्र प्रदेश इसका सही जवाब होगा। भारत के वर्तमान राजस्व सचिव का नाम बताइए। रिवेन्यू सेक्रेटरी कौन है भारत के? रेवेन्यू सेक्रेटरी। हाँ जी, बहुत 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 बढ़िया, बहुत शानदार। Sanjay Malhotra will be the right answer. और जिसने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, OLIVEBOARD SSC official Telegram join कर लेना, यहां से क्लास के तुरंत बाद पीडीएफ मिल जाएगी तुम्हें। ठीक है, आगे चलते हैं। तुम मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो व्हाट्सएप पे तो nine five six eight eight nine eight nine two three, आइयो ये मेरा नंबर है जी। तुम सब लोग व्हाट्सएप पे कनेक्ट हो सकता जी, बात कर सकता जी। बात तब नहीं, इसमें, इसमें सु, सुनो, अगर कोई इंपॉर्टेंट मैसेज होगा तो ही करना, गुड मॉर्निंग गुड नाइट का मत करना, रिक्वेस्ट है, है ना। ये गुड मॉर्निंग गुड नाइट वालों को पकड़ के खोपड़ी फोड़ दूंगा मैं अगर डेली के मैसेज आएंगे। हाँ चलो, ये, ये 8 बजे क्लास चलेगी, एज इट इज जो क्लास चल रही है वो चलेगी। Who is the current chairman of SBI? Current chairman of SBI पूछे गए हैं। हाँ बताइए स्पीड में। ठीक है, करंट अफेयर्स भी करा देंगे, जनवरी से अप्रैल तक का पूरा कराएंगे, परेशान मत हो।
बहुत बढ़िया। चेयरमैन एसबीआई के पूछे गए हैं। एसबीआई की जब बात की जाती है, एसबीआई की शुरुआत कहां से होती है? 1806 से। बैंक ऑफ कैलकाटा बनाया गया था 1806 में, फिर 1840 में एक बैंक बनाया गया और 1843 में एक बैंक बनाया गया। इस बैंक ऑफ कैलकाटा का नाम 1809 में बदल दिया गया, बैंक ऑफ बंगाल कर दिया गया। यहाँ पर 1840 में बैंक ऑफ बॉम्बे बनाया गया, 1843 में बैंक ऑफ मद्रास बनाया गया। ट्रिक बनेगी इसको याद करने की, बी से बी और बी से बी, ये हो गया बी बी, एम से मारेगी, बी बी मारेगी। ये तीन, ये, ये तीन बैंकें थी, इनको प्रेसिडेंसी बैंक के नाम से जानते थे। इनको 1921 में मर्ज कर दिया गया और बना दिया गया था इंपीरियल बैंक। कौन सा बनाया गया? इंपीरियल बैंक बनाया गया। और इसी इंपीरियल बैंक का नाम बदल दिया गया था 1955 में, 1955 में एडी गोरवाला समिति के सुझाव पर। किस पर? एडी गोरवाला कमेटी के रिकमेंडेशन पर नाम बदलकर एसबीआई किया गया था। और अगर अब वर्तमान में आपसे पूछे जाएंगे तो दिनेश कुमार खरा का नाम आप सभी याद रखना, दिनेश कुमार खरा का नाम आप सभी याद रखना। बीबी मारेगी, हाँ बीबी मारेगी, पढ़ोगे लिखोगे नहीं तो बीबी मारेगी, ऐसे ही ब्याह कर लोगे तो। आजकल की लड़कियां बहुत पढ़ रही हैं, ठीक है। अभी यूपी ट्रिपल एस, यूपी पीएससी का रिजल्ट आया, 10 में से 8 टॉपर थी लड़कियां। बताओ क्या होगा? तो कल को तो तुम बेरोजगार बन के बैठोगे, पिटोगे तो हो ही, ठीक है। और वो धीरे धीरे अभी तक, अभी तक सब कहते हैं ना कि लड़कियां जो हैं उनका काम ही क्या है, रोटी करेंगी, चोला, चू-, चूल्हा फूकेंगी, चूल्हा फूकेंगी, रोटी करेंगी, सब्जी बनाएंगी। और पता चल रहा है कि कल को तुम अगर नहीं पढ़ते हो लड़कों तो तुम्हारा नंबर आने वाला है, तुम घर में बैठोगे, बर्तन मांजोगे, बर्तन धोगे, रोटी बनाओगे, आटा लगाओगे। लड़कियां जितनी भी हैं वो कल को ऑफिसर बनेंगी, टीचर बनेंगी, वो ऑफिस जाया करेंगी सुबह, तुम सुबह का नाश्ता बना के उनको खिला रहे होगे। ऐसा होगा, नहीं तो सुधर जाओ, अभी मौका है। चलो अगला देखो, बताओ उस व्यक्ति का नाम बताइए जो ब्यूटी ब्रांड एम्बेसडर मेबेलिन का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। शाहरुख खान जी की बिटिया है ये, शाहरुख खान की बिटिया। शादी ही नहीं करेंगे, होगा ही नहीं तुम्हारा ब्याह, शादी करेंगे क्या नहीं, मन में तो लड्डू फूट रहा होगा। सबसे पहले तो अभी तुम तैयार बैठे होगे, शादी नहीं करेंगे, आए बड़े चच्चा, शादी नहीं करेंगे।
हाँ? बताओ इसका आंसर। मतलब तू पढ़ेगा नहीं, तुझे पढ़ाई से नफरत है, हैं? नालायक। अगला देखो, Stanford University of AI index report के अनुसार भारत का रैंक क्या है? इसमें बात की जा रही है जो एआई बेस्ड स्टार्टअप हैं, एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित जितने भी स्टार्टअप्स हैं उनमें सबसे ज्यादा फंडिंग किसने उठाई है? तो सबसे ज्यादा फंडिंग यूएसए ने उठाई है, फिर चाइना ने उठाई है। इन्वेस्टमेंट सबसे ज्यादा, निवेश सबसे ज्यादा किस देश ने लिया? तो सबसे ज्यादा यूएसए, अमेरिका, फिर चाइना ने। उसके भारत पांचवें नंबर पे आता है, भारत पांचवें नंबर पे आता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला देखो, हाल ही में किस राज्य ने पशुओं के विभिन्न संक्रामक रोगों को रोकने के लिए अ हेल्प कार्यक्रम शुरू किया है? बताइए, स्पीड में आंसर करिए सभी। कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता, वो तो मैं आपकी बात से एग्री करता हूं बेटा, लेकिन पढ़ना भी तो जरूरी है। बात काम छोटे बड़े की नहीं है, बात लड़कों की नालायकी की है। अभी तो ये अपने करियर पे ध्यान नहीं देते हैं, लगे रहते हैं। मेले बाबू ने था ना थाया, बाद में बाबू किसी और के हाथ से खाना खा रही है। चलो आंसर की बात करें तो आंसर क्या होगा? उत्तराखंड सही जवाब होगा इसका। अ हेल्प पूछा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, जलियांवाला बाग हत्याकांड पूछा है। जलियांवाला बाग हत्याकांड, हाँ कलुआ छोड़ दिया भैया, क्या करें, बहुत बहुत शानदार। चलो आंसर की बात करें तो आंसर क्या होगा? अमृतसर में हुआ था। कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919। भारत में पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का परीक्षण, ये भारत के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है, बहुत बड़ी उपलब्धि है ये भारत के लिए। पानी के नीचे मेट्रो चला दी। भारत किसी से कम नहीं है, हमारा इंडिया किसी से कम नहीं है। हाँ मील का पत्थर साबित किया है। आंसर क्या हो जाएगा? कोलकाता। कोलकाता जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? कोलकाता इसका सही जवाब होगा। ठीक है जी, हाँ। आगे देखो अगला प्रश्न कह रहा है ADR report who is the chief minister with the most assets in the country. ADR report के अनुसार देश में सबसे अधिक संपत्ति वाले मुख्यमंत्री बताइए। सबसे अधिक संपत्ति, सबसे ज्यादा पैसा किस मुख्यमंत्री के पास है? गरीब मुख्यमंत्री पूछा जाए, देखो तीस मुख्यमंत्री, तीस, कुल कितने हैं? तीस मुख्यमंत्री हैं भारत में। हाँ, कुल कितने मुख्यमंत्री हैं बताओ, चलो तुम लोग बताओ कितने हैं? तीस नहीं है, तीस कहां से हो जाएंगे? अट्ठाईस तो राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो ऐसे तो ज्यादा होने चाहिए। कितने हैं बताओ तुम लोग, कितने मुख्यमंत्री भारत में? हम्म, कितने मुख्यमंत्री हैं तुम लोग बताओ। अरे वो तो तीस मैंने गलत बताया था, मैं चाहता था तुम लोग मेरी मेरी बात मानो, तुम गलत लिखो। मुख्यमंत्री बताओ कुल कितने हैं? हाँ, वर्षा त्यागी कह रही है बत्तीस, अंजू गुप्ता उनतीस, शिखा, अच्छा शिखा ने तो दूसरा, अरे तीस नहीं है यार, बताओ। हाँ वो कह रहा है तीस, अगर अट्ठाईस राज्य हैं तो तीस मुख्यमंत्री कैसे हो जाएंगे? वो भी सही कह रहा है, वो भी सही कह रहा है, उसकी बात से भी सहमत हूं मैं। बेटा तू सही है एकदम, तू बता कितने मुख्यमंत्री, चल लाल तू बता, चल। हाँ बता बेटा, जीन जीन जो जीनी मौर्य जो भी नाम है बेटा तेरा, अट्ठाईस मुख्यमंत्री कविता कुमारी कह रही, बहुत बढ़िया बिटिया कविता। उनतालीस मुख्यमंत्री हैं, वेल डन। एक आया चीता भागते हुए कह रहा उनतालीस है गुरुजी, बहुत बढ़िया। छत्तीस मुख्यमंत्री, बहुत बढ़िया। उनतीस, अट्ठाईस, सविता अट्ठाईस मुख्यमंत्री, वेल डन बेटा। मानसी बिटिया बहुत सही, अट्ठाईस मुख्यमंत्री। रचना अट्ठाईस मुख्यमंत्री, बहुत सही। भगवान तुम्हारी आत्मा को शांति दे।
कुल तीस मुख्यमंत्री हैं, जिसमें से उनतीस क्या है, करोड़पति हैं, उनतीस करोड़पति है, ठीक है। एक जो है ममता बनर्जी जी हमारी, ये लखपति है, मतलब अगर संपत्ति की बात करें, जो अट्ठाईस वाले हैं, भगवान तुम्हारी आत्मा को शांति दे, जितने भी अट्ठाईस वाले हैं। तो एक ममता बनर्जी जी, इनके पास पंद्रह लाख की संपत्ति है, ज्यादा पैसा नहीं है बेचारी बहन के पास, हमारी दीदी गरीब दीदी है, ममता बनर्जी हमारी गरीब है। सबसे ज्यादा पैसा है 500 प्लस करोड़, 512 करोड़ की संपत्ति जगन मोहन रेड्डी के पास। आपसे पूछे गए हैं most assets in the country, तो जगन मोहन रेड्डी के पास। फिर आते हैं पेमा खांडू। जगन मोहन रेड्डी कहाँ के हैं? आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। फिर नाम आ जाता है पेमा खांडू का, जो कि हमारे कहाँ के, अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री, ठीक है, हाँ अरुणाचल प्रदेश के। ये दूसरे नंबर पे आते हैं, ये सेकंड रिचेस्ट चीफ मिनिस्टर हैं, ये पहले नंबर पे आते हैं। फिर ममता बनर्जी तो लास्ट में जाती हैं, नवीन पटनायक तीसरे नंबर पे आते हैं, तीसरे सबसे अमीर, मतलब सबसे ज्यादा संपत्ति है इनके पास, ठीक है। आगे चलो, अगला देखो, बताओ हेनरिट इसिम्बे ने मार्च 2023 के लिए आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ पुरस्कार जीता है, वो किस देश से संबंधित है? बेटा पढ़ लो, मजाक नहीं कर रहा हूं, ऐसे ही प्रश्न आते हैं पेपर में, बाद में ये मत कहना गुरुजी गलती कर दी हमने आपकी क्लास नहीं ली। ये मौका है, ये टाइम बार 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 नहीं आता है। हाँ चलो चलो आंसर की बात करें तो रवांडा इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देखो, बताओ पीरा कुनफर सुरंग जो है वो किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में है? हाँ आंसर की बात करें तो जम्मू एंड कश्मीर इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देखो, बताओ फ्रीडम हाउस इंडेक्स में किस देश को दुनिया का सबसे कम आजाद देश का दर्जा मिला है? यहाँ पर कुछ बच्चे पूछ रहे हैं, इस योगी आदित्यनाथ की बता दो मुझे कितनी संपत्ति है, योगी जी की कितनी संपत्ति है? काहे पैसा लेना है जाके? योगी जी की संपत्ति में बड़ा इंटरेस्ट आ रहा है तुम्हें। हाँ पढ़ लो चुपचाप से, कोई कहीं नहीं जाएगा। वैसे ही तुम्हें थर्सडे से नौ बजे क्लास करनी है मेरी, लाइव अटेंड करोगे सारे के सारे। हाँ बता दूं कितनी है योगी जी की संपत्ति, रहन दो क्या ही फायदा। हाँ बाबा जी हमारे करोड़पति हैं वैसे तो। आंसर इसका तिब्बत हो जाएगा, तिब्बत इसका सही जवाब होगा। चलो अगला प्रश्न, वयोवृद्ध मुक्ति संग्राम सेनानी और महान सार्वजनिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता डॉक्टर जफरुल्ला चौधरी का हाल ही में निधन हो गया, वह किस देश से संबंधित हैं? चलो तो जब बाबा जी की बात करें तो बाबा जी के पास एक करोड़ चौवन लाख रुपए की संपत्ति है, एक करोड़ चौवन लाख। अच्छा योगी जी मात डरे हैं, हाँ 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 मात तो डरे ही हैं तुम्हें, और का जिंदा होगा तुम करियो का। आंसर बताओ देखो, बांग्लादेश इसका सही जवाब होगा। क्या होगा? बांग्लादेश। ठीक है जी, आगे चलते हैं। बताइए भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड की स्थापना, सेबी की स्थापना। आठ बजे वाली क्लास भी चलती रहेगी। श्वेता ठीक है, जाओ, भगवान तुम्हारी आत्मा को शांति दे। बढ़िया। बांदा की हम तुम्हें लैंग्वेज तो समझ में नहीं आता क्या करने हमें। उन्नीस सौ बानवे। अगला देखो, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री बताओ, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री।
Good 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 good, well done. लखपति तो बेटा तुम एक लाख में भी हो जाओ। भाई आदमी करोड़पति कैसे है? उसके पास एक करोड़ की संपत्ति, वो करोड़पति। तुम्हारे पास एक लाख रुपए हो, तुम लखपति। ऐसे छाती ऐसी चौड़ी करके घूमो। हम आओ तो कछु नहीं हो सकता, हम तो छाती चौड़ी करके नहीं घूम सकता, हम पेट आगे निकल जात। हाँ हम तो छाती चौड़ी करके नहीं घूम सकते। हमारे पास पहली बात तो लखपति तो नहीं है हम, लेकिन छाती चौड़ी करके नहीं घूम सकते। आंसर क्या हो है? पुष्कर सिंह धामी, पुष्कर सिंह धामी। <laughs> अगला प्रश्न देखो, बताओ महाराष्ट्र का लोकप्रिय नृत्य ठुमरी और दादर, दादर उत्तर प्रदेश का दद्दा। कहाँ का भैया? उत्तर प्रदेश का। डांडिया कहाँ का दादा? गुजरात का। अभी नौ बजे? अच्छा ठीक, ला जाओ, भगवान आपकी याद। ठीक, डांडिया की बात करें तो गुजरात का, तमाशा महाराष्ट्र का है, उत्तर प्रदेश। आगे देखो, एक काम करना, तुम एक काम करना, सुनो मेरी बात, इसका आंसर मुझे ऑफलाइन में कमेंट करके बता देना, ठीक है? इसका आंसर ऑफलाइन में कमेंट करके बता देना। और सेशन को एंड करते हैं, फिर आपसे मुलाकात होगी कल सेम टाइम सेम जगह अगले दिन। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, ठीक? कल मिलते हैं आप सभी से, कल मिलेंगे। चेतन सर जानते होगे तुम लोग, पहचानते?
जानते हो।
कितने लोग जानते हैं सर को?
कमेंट करो एक।
कमेंट करो एक बार,
नहीं जानते भाई।
कितने लोग जानते हैं बताओ जरा।
कर्ण अर्जुन।
करण अर्जुन।
मेरे बेटे आएँगे।
<laughs> यार बस <laughs> बताओ। अरे रुक जाओ, कोई नहीं जा रहा, रुक जाओ एक मिनट। कितने लोग जानते हैं?
जानते हैं।
एक दो के कमेंट आ रहे, नहीं जानते, नहीं जानते, नहीं जानते, नहीं जानते।
सारे जानते हैं। तुम नहीं जानते, जान के पढ़ रहे हो।
देखो नहीं जानते, नहीं कि हम, मेरी नजर देखो, हम नहीं जानते, हम नहीं जानते, हम नहीं जानते,
हाँ जानते हैं, हाँ जानते हैं। ये छोड़ दिए वही सर हैं।
<laughs> हम नहीं जानते। देखो ये अमृता मैम की शादी है, इन लोगों ने देखी है ना वीडियो, ये लोग वीडियो देख चुके हैं।
अच्छा। ओह।
चलो ठीक है, फिर आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।